तो आपके मन में कुछ क्वेरीज होंगी, कुछ सवाल होंगे। आप जितने सवाल हमसे करेंगे उतना हम अच्छा आपको रिस्पांस दे पाएंगे और आपके बच्चे को अच्छे से समझ पाएंगे।
आ,
लास्ट टाइम हमने एक बात करी थी एच टी प्रिंसिपल की, honesty एंड ट्रांसपेरेंसी, क्योंकि फैमिलीज कई बारी उनके फैमिलीज के अंदर भी शेम होती है, वो कुछ चीज़ें हमारी लाइफ में जो इंसिडेंट्स हुए होते हैं उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाते हैं अपनी शेम के कारण। अगर मैंने ये बता दिया तो मेरा बच्चा कैसे फील करेगा, वो घर आके मेरा लव्ड वन मुझे क्या ही बोलेगा और किस तरह से रिएक्ट करेगा, वो रिजेंटमेंट्स रखेगा, और कुछ ऐसी कई बारी इम्पॉर्टेंट चीज़ें मिस हो जाती हैं फैमिली से वाइल गिविंग द हिस्ट्री, जो कि एक्चुअली patient की रिकवरी में बहुत इंपॉर्टेंट होती है। फॉर एग्जांपल लास्ट टाइम आपको बताया गया था कि देयर वाज अ patient, उसकी फैमिली में हिस्ट्री थी सुसाइडल आइडिएशन एंड अटेम्प्ट्स की। फैमिली का मतलब है आपके नान बच्चे के नानके दादके में कोई भी, कई बारी फैमिली मेम्बर्स कहते हैं ये तो जब पैदा हुआ था इसने अपने दादा को देखा ही नहीं, तब वो थे ही नहीं, लेकिन जीन्स ट्रांसफ़र हो रहे हैं, जेनेटिकली हम प्री डिस्पोज्ड हैं बहुत सारी चीज़ों को। तो ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, आपकी फैमिली हिस्ट्री हमें पूरी देना बहुत इम्पॉर्टेंट है। तो हमें बहुत देर बाद आफ्टर टू मंथ्स कुरेद कुरेद के हमें समझ आई, पता लगा कि उस बच्चे को जो आज जिसको सुसाइडल आइडिएशन आ रहे हैं उसकी फैमिली में चार लोग सुसाइडल अटेम्प्ट कर चुके हैं। तो ये ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है, ये बहुत इम्पॉर्टेंट मसला है, ये बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं। अगर आप हमें honesty एंड ट्रांसपेरेंसी से नहीं बताएंगे, और कई बारी ना कुछ ऐसे बिहेवियर्स होते हैं जो हम नहीं डिस्कस करना चाहते। वी हैड अ patient, उनकी मम्मा I think sixty five years old थे और ही वाज एन अल्कोहलिक। उसने क्या किया, उसने एक टेबल उठाया, पूरा इंटॉक्सिकेटेड था, अपनी मम्मा के सिर पे मार दिया, उनके सिर पे कम से कम छब्बीस टांके लगे। And when they came to us and we ask कि आपको क्या हुआ, मैं गिर गई थी, मुझे चोट लग गई थी। मतलब हमें इतना होता है फैमिली को, और ये फैमिली का प्यार होता है, उनको लगता है हम बहुत प्यार करते हैं, अटैच्ड हैं हम, वो एक्चुअली मोह होता है, प्यार नहीं होता, अटैचमेंट होती है वो।
और वो अटैचमेंट के साथ शेम बहुत आ रही होती है कि लाइक एक third person, because for them we are the third person, कि हम फर्स्ट मीटिंग में जाके उनको कैसे बताते हैं कि हमारे बच्चे ने हमें टेबल मारी।
हम्म।
तो ये जो शर्म होती है वही शर्म हमें होल्ड बैक कर लेती है, जिससे हम सच नहीं आने देते। हम हमेशा बात करते हैं कि जब हम हिस्ट्री इनटेक लेते हैं तो patient के साथ हमेशा दो इन्फॉर्मेंट्स चाहिए होते हैं जो उस हिस्ट्री इनटेक को रिलायबल बनाता।
तब तक वो information इनएडिक्वेट रह जाती है जब तक उसके इन्फॉर्मेंट्स उसको क्लियर नहीं करते। अगर आप देखें कि patient के बावजूद दो इन्फॉर्मेंट्स भी information को होल्ड करके जहाँ सिलेक्टिवली बताएं, तो इसका मतलब केस की दिशा ही कहीं और निकल जाएगी। जब आप हमें बिल्कुल ऑनेस्टली और ट्रांसपेरेंसी में बताते हैं कि ये थे, क्योंकि हम यहाँ पे इस चीज़ को हमेशा एम्फसाइज करते हैं कि इस हॉस्पिटल में symptoms diarrhoea, loose motions, vomit के नहीं होंगे। इस हॉस्पिटल में सिम्टम्स उसकी सोचों में, उसकी मूड में और उसके बिहेवियर में ही दिखेंगे। सो don't feel that कि अगर आपके बच्चे ने आपसे ऊंचे में बात किया, धक्का मारा, गाली दी, तमाशा क्रिएट किया, तोड़फोड़ की, ये अच्छा है कि कि उसकी बीमारी सामने नज़र आ रही है। तो हम इस तरह के ही सिम्टम्स आपसे पूछते हैं। अगर अब ये information ही आप होल्ड बैक करके दीजिए हमें, तो इसका मतलब ना थेरेपी उस हिसाब से चलेगी, ना उसकी मेडिकेशन उसके उस हिसाब से चलेगी, क्योंकि हमें लगेगा कि सो फार एज patient का बिहेवियर is settled. तो जब भी आप मतलब यहाँ पे काउंसलर के साथ उनके साथ information जहाँ डाटा इंटरवेंशन प्रेजेंट करते हैं, तो इस चीज़ का ख्याल करिए कि जो आपके साथ पास्ट में हुआ, the professional knows that, वो आपको जज नहीं करेगा, रादर वो केस को और अच्छे एक रोड मैप में लेके जाएगा कि कौन कौन सी अब चीज़ें इस प्लेन प्लान में फॉस्टर हम कर सकते हैं।
एक और बात, आपका जो लव्ड वन है, जो हमारे मरीज होते हैं, हम उनको लव्ड वंस कहते हैं, उसके दिमाग में एक कहानी चल रही होती है। उस कहानी में एक विलन होता है, एक हीरो होता है, राइट? अब वो उसकी जो कहानी है वो हमें अपनी कहानी कहता है आके, और हमने ये देखना है कि उसकी जो कहानी है वो उसकी बीमारी की है और उसमें क्या चल रहा है, वो तब तक हमें क्लियर नहीं होएगा जब तक आप हमें सही information नहीं देंगे। It is very much important. और ये मैं बता दूं, हमारी पूरी फैमिलीज में, it's it's with all regard and respect I am telling you, हमारी पूरी फैमिली में एक वीक करेक्टर है, एक स्ट्रॉन्ग करेक्टर है। तो हम तो हमेशा पूछते हैं जब फैमिलीज आती हैं, भाई बता दो सबसे वीक कौन है, सबसे स्ट्रॉन्ग कौन है, क्योंकि हमारा लव्ड वन, हमारा जो patient है, वो हमेशा वीक बंदे को टारगेट करेगा, स्ट्रॉन्ग को कभी टारगेट नहीं करेगा।
ਮੈਡਮ, ਸਾਡਾ ਨਾ ਮੇਰਾ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਥੇ ਆਏ ਨੂੰ।
जी
ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸੱਤ ਨੰਬਰ ਪੁਆਇੰਟ ਹੈ ਨਾ ਤੁਹਾਡਾ,
ਜੀ
ਇੱਕੋ ਵਾਰ ਬਾਰ ਵਾਰ ਰਿਸਪੌਂਸ ਪਰਸਿਸਟੈਂਸ।
ਰਿਸਪੌਂਸ ਪਰਸਿਸਟੈਂਸ।
ਜੀ।
ਅੱਛਾ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਐਕਚੁਅਲੀ ਫੋਰਨ ਤੋਂ ਆਇਆ ਤੇ ਲਾਇਸੈਂਸ ਉਹਦਾ ਉੱਥੇ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਜ਼ੋਰ ਇਹੀ ਪਾਈ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਜ਼ੋਰ ਪਾਓ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜੀ, ਤੇ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਮਨਾ ਲਾ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਤੈਨੂੰ ਛੱਡ ਦੇ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ 2 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ। ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਉਹਦਾ ਪੰਜ ਤਿੰਨ ਮਹੀਨੇ ਇਲਾਜ ਕਰਾਇਆ ਜਾਵੇ।
ਅਸੀਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਟੇਟਮੈਂਟ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਮਨਾ ਲੈ। ਅਸੀਂ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ, ਇਹ ਉਹਦੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੜੀ ਬਿਊਟੀਫੁਲੀ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਸਾਡੇ ਮਰੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਕਹਾਣੀ ਚੱਲਦੀ ਪਈ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਰੈਪੀਟੀਸ਼ਨ ਹੈ, ਰੈਪੀਟੀਸ਼ਨ ਹੈ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਦਤ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਫੈਮਿਲੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਜਾਣਬੁੱਝ ਕੇ ਨਹੀਂ।
ਨਹੀਂ ਉਹ ਵਾਰ-ਵਾਰ ਇਹੋ ਹੀ ਕਹੀ ਜਾਂਦਾ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਛੁੱਟੀ ਦਵਾ ਦਿਓ, ਮੇਰਾ ਲਾਇਸੈਂਸ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ।
ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ,
ਵਾਕਿਆ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ, ਉਹਦਾ ਲਾਇਸੈਂਸ ਜ਼ਰੂਰੀ ਵੀ ਆ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ, ਪਰ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਇਲਾਜ ਉਹਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਾਇਆ ਜਾਵੇ।
ਮੈਂ ਮੰਨਦੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਮੰਨਦੀ ਹਾਂ।
देखिए सर, जो मैम बात कर रहे हैं कि हमारे patient के अंदर जो स्टोरी चलती है, स्टोरी का मतलब एक कहानी चलती है जिसको वो बहुत इजीली बिलीव करता है और थरली बिलीव करता है। अब वो कहानी क्या चल रही है कि विक्टिम स्टोरी, विक्टिम स्टोरी मतलब कि अब मैं बेचारा, मैं अगर लाइसेंस नहीं लेने गया तो मैं वहाँ पे वापस काम ही नहीं कर पाऊँगा।
ਓਕੇ।
अब ये बेबसी वाली स्टोरी इतनी सच्ची उसको लगती है, तो उसने क्या करना है, हम लोगों को विलन बना देना।
हम ये देखें ना, उसकी ये जो स्टोरी है, ठीक है, मान लिया उसका लाइसेंस जरूरी है, पर क्या उसकी जिंदगी से जरूरी है?
ਨਹੀਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਗੱਲ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਚਲੋ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝਾਓ ਕਿ ਭਾਈ ਲਾਇਸੈਂਸ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰੀ, ਤੇਰੇ ਲਈ ਤੇਰਾ ਇਹ ਕੰਮ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ।
आपको लगता है हमने ये नहीं समझाया होगा?
ਉਹ ਸਭ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝ ਰਿਹਾ, ਵੈਸੇ ਉਹ ਲੱਗਦਾ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਜੀ।
नहीं, ये आपकी तरफ से असर्टिव जाना चाहिए। हम तो रोज थेरेपी में कहते हैं उसको, आपने कहना है ये।
ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ।
देखो मैं बताऊं आपको ना, आपने कहना है, आज आपने कहना है, आज आपको मौका मिला है।
नहीं, एक क्लियर कट स्ट्रॉन्ग मैसेज बच्चे को कन्वे करना है कि तुम्हारी जान से बढ़कर मेरे लिए कुछ नहीं है, जान होगी तो जहान हो-, होगा।
ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ, ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਕਹਿ ਦਾਂ, ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਬੀਇੰਗ ਫੈਮਲੀਜ਼ ਅਸੀਂ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਲਾਰੇ ਲੱਪੇ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਅਗਲੀ ਵਾਰੀ ਸਹੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲੀ ਵਾਰੀ ਸਹੀ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਲਾਰਾ ਲੱਪਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਕੰਮ ਖਰਾਬ ਕਰਦਾ। ਜਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜਦੋਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿਣਗੇ ਉਦੋਂ ਕਰ ਦਾਂਗੇ। No, very clear message from your side. मैं बताती हूँ, हमारी बहुत सारी फैमिलीज ना, उनके अंदर इतनी बेचैनी और इतना डर होता है कि वो अवॉइडेंस करती हैं। हमने अवॉइडेंस की बात की थी सबसे पहले, एक्सपीरियंशियल अवॉइडेंस की। ये हमारे अपने फॉल्टी कोपिंग मैकेनिज्म होते हैं। हम अवॉइड करते हैं वो रियल पिक्चर उसको देने के लिए कि आज तो टिका हुआ है ना, आज तो मेरी बात सुन रहा है ना, बाद की बात देखेंगे। मैं सारी फैमिलीज को बोलती हूँ नेक्स्ट डे आके कन्फ्रंट करें, बिल्कुल कमिंग नेक्स्ट डे, जिस दिन patient हमारे पास आया है उसे अगले दिन आके आप मिलें या एक हफ्ते के अंदर अंदर आप आके मिलें और क्लियरली बोलें बेटा तीन महीने, और अगर हमें तीन महीने में वो इम्प्रूवमेंट नहीं दिखी तो शायद छः महीने भी हो सकते हैं, पर हम वो नहीं कह सकते क्योंकि हम डरते हैं। तो बीइंग फैमिली, अगर आप हमारी टीम में हो जाएं और हमारे साथ पूरा शामिल हो जाए ना और ये वर्ड्स बोल दें, वो उसके बाद नहीं बोलेगा। उसको पता है, उसकी गुंजाइश है, उसको पता है मैं फैमिली को बोलूंगा तब करेंगे। हम तो बिल्कुल क्लियर कट बोल चुके हैं उनको कि आपका लाइसेंस आपके लिए जरूरी नहीं है।
ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਲੈਕਚਰ ਵੀ ਸੁਣੀਦਾ ਜੀ, ਉਹਨੂੰ ਕਹੀਦਾ ਵੀ ਆ, ਫਿਰ ਵੀ ਇਨ ਸਪਾਈਟ ਆਫ that ਉਹ ਫਿਰ ਵੀ ਇਹੀ ਕਹਿ ਨਹੀਂ।
हम्म। So let's, let's sit together today and we'll see. आज हम इकट्ठे बैठ के बात करेंगे ये चीज, ठीक है?
सो ठीक है, आ, एक चीज़ है कि अगर patient में इतना स्टेमिना है कि वो एक बात बार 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 कर सकता है, तो मेरे अंदर उसको ना करने का, जो अपनी बात रखने का, मेरे अंदर वो स्टेमिना क्यों नहीं है? मैं वो बेचैनी से क्यों फिर भाग जाता हूँ कि मैं अपनी असर्टिव टॉक नहीं करता।
आपको
वो दस बार कहता है तो हम दस बार उसको एक चीज़ दोबारा दोबारा क्यों नहीं कह सकते? Because patient को पता है उसको टेस्ट करनी है, वो अपनी बातें मनवाते कैसे हैं। दस बार एक ही चीज बार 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 बोलेंगे और उसके ग्यारहवीं बात हम आपको कहते हैं कि जो करना है कर ले। नॉर्मली यही होता है, हम बच्चों के साथ भी ये कहते हैं कि बच्चे जब एक चीज बार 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 हमें पोक करते हैं, हम कहते हैं फिर do it, जो करना कर लो। सो, यही है, अगर उनमें इतनी पेशेंस और इतना स्टेमिना है कि वो अपनी बात पे फिक्स हैं, तो हम क्यों अपनी बात पे फिक्स नहीं हो पा रहे?
आपको ना हम कहते हैं हमारे patient जादूगर होते हैं, they are magicians.
हम भी
उनमें इतनी कन्विंसिंग पावर होती है ना, क्योंकि उन्होंने सीखी होती है इतनी देर से, इतने सालों से, बचपन से ही सीखी होती है। उनको ये पता है कि हमने माँ बाप, घर वालों को, वाइफ को, बच्चों को कैसे मनाना है। और अच्छा ये बताएं, इतनी परसिस्टेंटली वो लगे रहते हैं ना एक बात करने, बार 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 बार। और जो मैम कह रहे हैं, जितनी बार वो कहते हैं उतनी बार आपने ना करनी है। अल्टीमेटली बीमारी को समझ आ जाएगी, देखो बच्चा खराब नहीं है हमारा, बच्चा बच्चा कोई गलत नहीं ਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀ ਉਹੋ ਜਿਹੀ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੂੰ ਕਾਹਲੀ ਪਾਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ। एंड उसने अपनी एक स्टोरी बना ली है कि टू मंथ्स, बस टू मंथ्स, ठीक है। सो वो दो महीने सिर्फ हम टाइम टपा रहे हैं, फिर फिर हम लर्न ही कुछ कर रहे हैं।
ਇੱਕ ਉਹਦਾ ਹੋਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇਹ ਆ ਜੀ, ਉਹ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਨਾ ਕਲਾਸਮੇਟ ਰੂਮ ਸੀਗੇ, ਕਲਾਸ 'ਚ ਰੂਮਮੇਟ ਸੀਗੇ, ਉਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਬਾਹਰ ਐਨ ਆਰ ਆਈ ਸੀਗੇ। ਇੱਕ ਕੋਈ ਇੱਕ ਮਹੀਨਾ ਲਾ ਕੇ ਚੱਲ ਗਿਆ, ਇੱਕ ਦੋ ਮਹੀਨਾ ਚੱਲ ਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਬਹਾਨਾ ਬਣ ਗਿਆ, ਉਹ ਫਲਾਨਾ ਆਇਆ ਸੀ, ਰਾਮਚੰਦਰ ਆਇਆ ਸੀ, ਦੋ ਮਹੀਨੇ ਮਹੀਨੇ ਲਾ ਕੇ ਚੱਲ ਗਿਆ, ਫਲਾਨਾ ਆ ਕੇ ਦੋ ਮਹੀਨੇ ਲਾ ਕੇ ਚੱਲ ਗਿਆ, ਉਹ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ।
ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है सर, ऐसा कुछ भी नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो एनआरआईज की वो बात कर रहा है, तो मैं आपको बिल्कुल क्लियर कर दूं, हमारे एनआरआईज थ्री मंथ्स लगा के अब वो फॉलो अप में आ रहे हैं। हमारे एनआरआईज ऐसे हैं कि जो थ्री थ्री मंथ्स लगा के वो इतनी दूर से अब फॉलो अप के लिए आ रहे हैं, सिर्फ सोलह दिन के लिए छुट्टी लेके।
ਨਹੀਂ
बहुत मुश्किल है हमारे लिए लोकल इंडिया में होके फॉलो अप में आना is very difficult, पर वो दूर से आ रहे हैं।
ਪਰ ਉਹ ਦੂਸਰੀ
अनइम्पॉर्टेंट है कि फोकस मेरा दूसरे पे कैसे चला गया। हेल्प जरूरी है तो बस हम उसी पे टिके रहेंगे, क्योंकि जब हम ये कह रहे हैं कि हम सच पे, आपकी इंटेंशन सच है, ठीक है, आप बिल्कुल देख रहे हो, प्रायोरिटाइज कर रहे हो उसकी सेहत, तो patient भी फॉलो करेगा।
बस बस।
बट patient अपना जैक लगाता रहता है कि शायद पेज खुल जाए, मम्मी का नहीं खुलेगा, शायद पापा का खुल जाएगा।
और ना उसमें आप लोग आपको किसी ना किसी बात में फंसा लेना, ये मैं बता दूं। हमारा एक patient आया है कल, आते ही पहले दिन आया और आते ही उसने सब स्टाफ मेंबर से पूछा, मैम यहाँ पे फीस कितनी है, आप ये बता दो फीस कितनी है। Time and again, time and again, time and again, उसने कोई बंदा नहीं छोड़ा, कोई गार्ड नहीं छोड़ा। अल्टीमेटली जब मेरे तक मेरे तक बात पहुंची, मैं कहा बच्चे हम आपको कंफर्टेबल करेंगे, आपको अच्छा रूम देंगे, आपको फीस को क्या करना है, नहीं। और by the end of the day मुझे ये समझ आई, मुझे ये पता लगा कि उसका मम्मा पापा का कोई कंफ्लिक्ट चल रहा था and by the end of the day उसने अपने फादर को कॉल किया, मम्मा को फोन नहीं किया, और फादर को कॉल करके कहता ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਫੀਸ ਕਿੰਨੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਪਤਾ ਲਗਾ ਲਿਆ, ਕੱਢੋ ਮੈਨੂੰ ਬਾਹਰ ਜਲਦੀ। वन डे में, वन डे में इतनी मैनिपुलेटिव होती है बीमारी। ये मैं बता दूं आपको, चार चीजें पेशेंट्स ने करनी करनी है, बहुत बार बताई हैं। सबसे पहले गुस्सा, दूसरा धमकियां, थ्रेटनिंग बिहेवियर, तीसरा बार्गेनिंग जो आपके साथ आपका लव्ड वन कर रहा है कि वो फलाना इतने में चला गया, टमकाना इतने में चला गया, ये ऐसे हो गया, ये वैसे हो गया, मुझे भी ले जाओ। चौथा फिर प्लीडिंग, तरले मिन्नतें, फिर सब प्यार याद आ जाता है, मेरा बच्चे के बिना दिल नहीं लग रहा, मेरा आपके बिना दिल नहीं लग रहा, मैं आपको बहुत प्यार करता हूँ, ਮੈਂ ਸੌਂਹਾਂ ਖਾਨਾ, ਮੈਂ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਰਵਾਂਗਾ, ਜਿਹੜੇ ਮਰਜ਼ੀ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਲੈ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਸਹੁੰ ਪਵਾ ਲਓ। और जब ये चारों चीजें काम नहीं ना आती, फिर वो नॉन इश्यूज की बात करता है। नॉन इश्यूज मीन्स मुझे नींद नहीं आती, मुझे खाने को नहीं मिलता अच्छे से, मेरे को काउंसलर नहीं टाइम देता, मुझे ये नहीं होता, मुझे वो नहीं होता। अब ये देखना है, आपको बता दिया हमारे लव्ड वन में दो चीजें चल रही हैं। नंबर एक कहानी, नंबर दो उसकी फिक्सेशन है किसी चीज में, उसकी कुंडी फंसी हुई है कहीं ना कहीं, वो उसने एक बात आपको ऐसी प्रेजेंट करनी है जिससे आपने कन्विंस हो जाना है, हो ही जाना है। अगर वो कभी रूम में आपको कहेगा, कभी पैसों में कहेगा, कभी शिफ्टिंग कराने के लिए कहेगा, कभी किसी चीज के लिए कहेगा, और जब उसको लगेगा कोई बात नहीं, मेरी मान नहीं रह रही, अब तो मुझे ले ही जाओ फिर, ठीक है।
देखिए ना, फिक्सेशन का ही है ना, पहले फिक्सेशन कहाँ थी कि नशा करना नशा करना, ठीक है, अब फिक्सेशन कहाँ पे है, छुट्टी दे दो छुट्टी दे दो। फिर दूसरी चीज आएगी मैं आपे कर लेना, मैं आपे कर लेना है, मेरी द-, मैनू दवाइयाँ दी लोड़ नहीं।
Ma'am wants to say something.
तो आप देखना कि हमेशा ऐसे ही वेव आता रहेगा जहाँ पे वो अपने हिसाब से प्रोग्राम को चलाने की कोशिश करेंगे।
और मैं ये कहना चाहती हूँ कि as a parent I think I can understand what he is trying to say कि अगर दो महीना बच्चा यहाँ हो गया है तो काउंसलर्स को उसको ऐसे काउंसलिंग करें कि वो ये बात ना बोले। I think that's what he is trying to say.
We are, we are already doing it ma'am, but इनकी तरफ से स्ट्रॉन्ग मैसेज अभी तक नहीं गया। जब तक इनकी तरफ से स्ट्रॉन्ग मैसेज नहीं जाएगा
अच्छा उस
ਮੈਡਮ ਜੀ ਇੱਕ ਦੋ ਵਾਰ ਕਹਿ ਵੀ ਚੁੱਕੇ ਵੀ ਜਾਈਏ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਰਹਿਣੇ ਰਹਿਣਾ।
वो बस फिर ठीक है उसकी, पर वो फिर भी आपको कन्विंस करता रहता है ना, तो फिर आप हमारे साथ बैठ के ये करेंगे आज, ठीक है।
मैम पानी अपना रास्ता कहाँ मोड़ता है? जहाँ पे ढलान हो।
बिल्कुल।
अब वो ढलान कौन बनता है? फैमिली। उनको पता है counsellors are very assertive and they go by the book, they go will go by the program. अब ढलान कहाँ से मिलती है? कोई ना कोई वो फैमिली मेंबर, और वहां से बीमारी निकलने का एग्जिट रास्ता ढूंढेगी।
एंड ना, एंड कई बार क्या होता है ना, फैमिली एक वर्ड बोल जाती है, एक वर्ड वो हमेशा सब बोलते हैं, कोई नहीं बच्चे कर लांगे, कोई नहीं बच्चे कर लांगे, तो वो फैमिली की तरफ से होप चली गई है एक बच्चे को, तो वो होप जो चली गई है वो काम खराब कर देती है, वो नहीं जाना चाहिए।
But you know as a parent also like हमें भी होता था कि तो हम लोग भी उस इतनी पेन और ग्रीफ से निकलते हैं, होता है कि दो महीने हो गए बच्चा समझ नहीं पा रहा ना, तो वो एक बात आ जाती है, वी अंडरस्टैंड कि आप लोग you are
नहीं, we
आपकी
doing
understand, we totally understand
हाँ,
वो हो जाता
your point also, because for years you have been seeing, तो अब हमें लगता है कि यार वो रिजल्ट्स
yes
आपको क्लियरली बता दें, आपको क्लियरली बता दें, इसको एब्सोल्यूट डिनाइल बोलते हैं मैम।
क्यों नहीं आ रहे।
और जो एब्सोल्यूट डिनाइल है, अगर हमने सारी मीटिंग्स अटेंड करी हो तो हमने ये बहुत बार एक्सप्लेन किया है, जो असली फर्क पड़ता है ना patient में वो ढाई महीने के बाद पड़ता है।
70 टू 75 डेज एक्चुअली
ढाई महीने बाद वो दीवारें टूटती हैं, वो ब्रेक होती हैं। जब patient को after two months next week आता है ना, and you know something we have seen, इतने स्टबन पेशेंट्स, इतने हार्ड कोर पेशेंट्स, इतने ज़्यादा साइकोटिक पेशेंट्स चेंज होते हुए after second month finishes, after they enter into third month, फिर जाके कहीं थोड़ी सी हल्की सी एक किरण आती है, इंसाइट आती है, फिर उनको लगता है अच्छा हुन ते हो गया काम, हुन ते करना ही पैना है तीन महीने, फिर जाके वो ब्रेक होते हैं, फिर जाके उनकी रियल सेल्फ
देखिए
like with my
आती है।
टर्बुलेंस आएगी, टर्बुलेंस आती है इनिशियली टू वीक्स में, ठीक है, फिर उसके बाद आती है towards end of first month, ये आनी आनी है टर्बुलेंस।
son this is
फिर उसको लगता है कि एक महीना फैमिली नहीं मानी, दो महीने, अब टर्बुलेंस कहाँ पे आएगी, फिर towards the end of the second month.
और एक और चीज आपको
ये आप मिनिमम तीन टर्बुलेंसेस तो हैवी वो पूरा हिला के रखते हैं, क्योंकि अब दो महीने के बाद जब उनको पता है कि अब रह ही मतलब कितना गया है प्रोग्राम, और सबकॉन्शियसली माइंड आपका सीख रहा होता है, देन वो रियल चेंज आता है।
बहुत है,
तो आप तैयारी रखिए, ऐसा नहीं है जो पहले महीने में वो जोर नहीं लगाते, वो भी पूरा जोर लगाते हैं कि एक चांस हमें दे दीजिए। तो टर्बुलेंस महीने के आखिरी में भी आनी है, वो चाहे पहला हो चाहे दूसरा हो, बट आपको डटे रहना।
एंड एक ना सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ हम ये ना भूलें, सब फैमिलीज के कहीं ना कहीं ये मन में होता है कि हमें हंड्रेड डेज बोला है तो हंड्रेड डेज में जादू हो जाना है, हंड्रेड डेज में नवा नकोर सानू बंदा मिल जाना है। अभी आपने बोला सालों साल हम जद्दोजहद कर रहे हैं ना, तो वो हमारी बीमारी क्रॉनिक हो चुकी है अब। क्रॉनिक मतलब चिरां दी चलदी पई है। And it's just not addiction, addiction के साथ हर हमारे लव्ड वन को कोमॉर्बिड कोई ना कोई इलनेस है, किसी को साइकोसिस है, किसी के एंटी सोशल पर्सनालिटी है, किसी को बॉर्डर लाइन है, किसी को मूड इश्यूज है, पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स हैं।
क्योंकि मूड इश्यूज हैं, एंजाइटी इश्यूज हैं।
तो कई पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स वाले पेशेंट्स को ब्रेक करना is really really a challenging thing. और ये बता दें, तीन महीने में सफ़र ख़त्म होने वाला नहीं है, सौ दिन में सफ़र ख़त्म होने वाला नहीं है। यहाँ पे कई फैमिलीज हैं जिनके पेशेंट्स अब फॉलो अप में आ रहे हैं। एज आई टोल्ड यू, हमारा अगर कनेक्शन बना रहेगा ना, हम हम क्यों ये फैमिली मीटिंग्स करते हैं? सिर्फ इसलिए नहीं करते हैं कि आपने आके अपने लव्ड वन को मिलना है, ये इसलिए करते हैं कि दिस इज़ अ प्लेटफॉर्म, इसमें जितनी आपकी एंजाइटी, जितनी आपकी बेचैनी चल रही है, आप उसको डिस्कस करें और हम एक टीम में हो। अगर आपका हमारा कनेक्शन बन गया तो this is forever. Addiction is a forever disease, सारी जिंदगी की है। हमारा कनेक्शन अगर फॉरएवर बन गया तो हम जीत गए। फिर
इन मीटिंग्स का पर्पस ही है कि आपको सपोर्ट मिले, आपको आप स्ट्रेंथन हो और आप बीमारी के साथ डील कैसे करना है। सो, मीटिंग्स का पर्पस क्या होता है कि आपको साइको एजुकेट की करते हैं हम। साइको एजुकेशन मींस कि बीमारी का रूप, रंग, चाल चलन कैसा है, नहीं पता ये बीमारी कि ये बीमारी कैसे है, तो हमें जब तक आप बताओगे नहीं तब तक हमें कैसे पता लगेगा कि इसके साथ डील कैसे करना है। तो हर बार हम सिर्फ आपको बीमारी की रूपरेखा बता रहे हैं कि इस बीमारी ने इतनी चालाक है, इतनी मायावी है कि इसने आपको भ्रम में डालना है। और ये जो हम स्टेटमेंट्स दे देते हैं लारे लाने वाले, अच्छा देख लेते हैं, ठीक है मैं बात कर लूँगा, वो आपकी बॉडी लैंग्वेज से जब ढीला मैसेज जाता है तो वो पेशेंट को कहीं ना कहीं मैसेज जाता है कि शायद मेरी छुट्टी हो सकती।
हमारे पेशेंट ऐसे देखते हैं, ऐसे चेहरे, हमारे फेस देखते हैं वो कि अब कौन सा एक्सप्रेशन आ रहा है फैमिली का, यहाँ मेरी मम्मी इमोशनली वीक हुई है, यहाँ मेरे फादर इमोशनली वीक हुए हैं, यहाँ मेरी वाइफ इमोशनली वीक हुई है। उसको वो इतनी जल्दी भांप लेते हैं ना, वो कहते हैं अब राइट टाइम ये है कि अब यहाँ पे हथौड़ा मारो, अब काम बन जाएगा हमारा। और सबसे ब्यूटीफुल बात बताऊँ आपको, जो हमारे लव्ड वंस होते हैं, कई बारी तो ऐसा होता है हमें तो पता लगता है, हमें कई बार शाम को भी पता लगता है by the end of the day, जैसे इनके इन्होंने अपना कंसर्न शो किया ना, तो उसने पेशेंट ने अगर बोल दिया कि नहीं मन्ने पेरेंट्स, नहीं घर नहीं मन्ने, तो जो बाकी जो बीमार बीमार इंसान है साथ में, वो कहते कोई गल नहीं, एक बारी होर ट्राई कर ले, आज फिर कह दी। ये इतना नॉर्मल है ना, इतना नॉर्मल है ना, वो मतलब शाम को रात को सोने से पहले ना वो उनकी नेगेटिव काउंसलिंग चल रही होती है।
एंटी काउंसलिंग चल रही होती है।
ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਕਹਿ ਕੇ ਵੇਖ ਲਈ, ਕੀ ਪਤਾ ਮੰਨ ਜਾਣ, ਏਦਾਂ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਘਰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪੂਰੀ ਗਿਲਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਛੱਡ ਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੰਨ ਜਾਣਾ ਹੈਗਾ। So you need to understand and we always say कि जब हम पेशेंट्स यहाँ पे होते हैं, अच्छा एक और बड़ा इंपॉर्टेंट मैसेज जो आज मैं सबको देना चाहती हूँ, देखिए पेशेंट अगर आपको लगता है घर जाके उसने फ्रेंडशिप की है उन फेलो मेट्स की जो यहाँ रहे हैं, इट्स योर इम्पॉर्टेंट थिंग कि आपने काउंसलर को बताना है, क्योंकि हम यहाँ पे फ्रेंडशिप नहीं सिखाते हैं, हम यहाँ पे फेलोशिप सिखाते हैं। We have seen in past few months कि पेशेंट्स यहाँ से जाके एक दूसरे को इंस्टा के अपने आईडीज या नंबर्स देते हैं, वो आपने देखना है, हमने वो वाली फ्रेंडशिप्स नहीं डालनी है। क्यों? क्योंकि हर पेशेंट को दोबारा कह रही हूँ, उसके दिमाग में अलग अलग कहानी बन रही है, उनकी कोमॉर्बिड और इलनेस चल रही है, तो ये आपने भी इस चीज़ को पूरा ध्यान रखना है। और एक सवाल है मेरा,
और जनरली फ्रेंडशिप में आपके दोस्त की आप उसकी अच्छाई बुराइयां सब छुपाते हो, आप बायस्ड होके फैसले करते हो। और फेलोशिप का मतलब ही सिंपल होता है कि एक गोल, उसके लिए हम सब लगे हुए हैं। Since they are trouble minded, ठीक है, तो वो फेलोशिप वाले गोल को सेकेंडरी कर देंगे और फ्रेंडशिप वाले गोल को करेंगे। और फ्रेंड्स क्या करते हैं, आपकी बातें छुपाते हैं। जनरली यही होता है, he is my best friend. वो बेस्ट फ्रेंड का मतलब क्या है कि कुछ बातें उसको राज तुम्हारी सीक्रेट लाइफ पता है जो वो डिस्क्लोज नहीं कर रहा, इसीलिए वो मेरा बेस्ट फ्रेंड है। सो वी डोंट इंकरेज कि यहाँ पे फ्रेंडशिप बने। हम हमेशा एक चीज़ पे स्ट्रेस करते हैं कि आप फेलोशिप में रहें और फेलोशिप में भी आप उनके साथ साथ करें जो आपसे चार कदम रिकवरी में आगे हैं।
और हमारी फैमिलीज ना कई बार ये कहती हैं हमें, मैम इसको किसी अच्छे बच्चे के साथ लगा दो, इसका इसकी दोस्ती करा दो, इसका दिल लग जाए। ये जो हम सारे के सारे अपने पेशेंट को कॉल करके ये पूछते हैं दिल लग गया, मन ठीक है, नींद आ रही है, भूख लग रही है, खाना अच्छा मिल रहा है। I am really sorry to say these are all dirty questions according to us. ये हमने करने नहीं है। जब बच्चा हमारे,
So what should we ask? What should we ask when we call?
how, what have you learned so far,
So the first thing is that how is the program going on? What is the routine? What was the sessions? Which therapy did you you were involving?
what new thing you have learned जो तुम्हें पता ही नहीं था?
Just tell me one realization, your learning of the day. ठीक है, इस तरह से पूछिए। ये मतलब द प्रोग्राम सेज कि दिल लग गया है, that is the number one question जो प्रोग्राम अब्सटेन करता है कि इसके बारे में क्यों नहीं बात करनी, क्योंकि हॉस्पिटल में दिल लगाने नहीं आते, हॉस्पिटल में हम इलाज कराने आते हैं।
कोई patient दिल लगाने नहीं आता।
That's what we ask. दिल लग गया सबसे पहले वही कि दिल लग गया।
ये सबसे, ये सबसे डर्टी और रॉन्ग क्वेश्चन होता है। ये हम डिस्करेज करेंगे, बल्कि हम ये करेंगे कि बच्चे हमारे कितने नुकसानात हुए हैं लाइफ में, but we are with you, right? We know it is difficult for you to stay in a hospital, सबको मुश्किल लगती है, पर ये तुम्हारी रिकवरी के लिए। जब आपका लव्ड वन आपसे छुट्टी की बात करता है तो वो डाटा इंटरवेंशन की पांच चीजें बोल दो, बेटा पहले ये हुआ था, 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 ये पांच चीजें हुई थी, आज कम से कम वो चीजें तो नहीं हो रही ना। हम ये तो सुकून है कि तुम जिंदा हो, तुम ठीक हो, तुम्हारी हेल्थ ठीक चल रही है। So these are the things we need to talk. अच्छा एक सवाल है, आप ये बताएं, कई बार, अ, जो पेरेंट्स होते हैं उसमें फादर होते हैं, वो मदर को बोल देते हैं तेरा कितना कराया है, तू, तू बिगाड़िया वै, तू इनू लैके गई है, तू इनू पैसे दिते हैं, तेरे करके अजे नशे दे विच है। ये कितना ट्रू है, आपकी तरफ से जानना चाहेंगे, कितना ट्रू है जी ये बताइए। मोस्टली होता है हम फैमिली में ब्लेम गेम में फंसे होते हैं, आपने सही टाइम पे रोका नहीं, आपने सही टाइम पे ये नहीं किया, या हम बाकी फैमिली मेंबर्स को बोल रहे होते हैं कि तुम्हारी वजह से ये हुआ। ये कितना सही है आप बताएं कोई भी।
ब्लेम गेम तो चलती रहती है। Blame game is always there.
तो मुझे मेरा, मेरा ये, मेरा ये सबसे सवाल है, कोई पेरेंट, कोई वाइफ, कोई माँ बाप चाहते हैं उनका बच्चा नशे में जाए?
सो द थिंग इज कि, कि
कभी भी नहीं।
उनको मालूम ही नहीं।
पर होता क्या है कि जब ये ब्लेम गेम शुरू होती है तो डिवाइडेड रूल में फ़ायदा कौन लेके जाता है? तीसरी पार्टी, ठीक है।
बीमारी, patient उसकी बीमारी।
तो यहाँ पे उसकी बीमारी, सो जब हम एक दूसरे को ब्लेम कर रहे हैं दैट मीन्स हम क्या बात कर रहे हैं, हम प्रॉब्लम की बात कर रहे हैं, हम सोल्यूशन की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। आपके ब्लेम करने से अब बीमारी ने ठीक नहीं होना। तो इसमें क्या होगा, जब एक दूसरे पे अगर आप कर रहे हो घर का माहौल खराब, उस घर के माहौल का एडवांटेज किसने लेना है? हमारे patient ने। वो तो पहले ही चाहता है कि ये लड़े और मेरा काम, मे-, उनका ध्यान हटे और मैं अपना काम आराम से करूं।
अच्छा, एक ना एक बड़ी सिंपल सी बात है, लोग ना कहते हैं कि जो लोग शराब पीते हैं या कोई नशा करते हैं, वो कहते हैं ਇਹਦਾ ਕਰੈਕਟਰ ਹੀ ਖਰਾਬ ਸੀ, ਇਹ ਬੰਦਾ ਹੀ ਖਰਾਬ ਸੀ ਤਾਂ ਇਹ ਸ਼ਰਾਬ ਪੀ-, ਇਹ ਸ਼ਰਾਬ, ਇਹ ਸ਼ਰਾਬੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਹਦਾ ਕਰੈਕਟਰ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਸ਼ਰਾਬ ਪੀਂਦਾ। नो नो, उसने शराब पी या नशा किया, उसके बाद उसके करेक्टर डिफेक्ट्स या बिहेवियर आए। और यहाँ पे हम सारे सिर्फ एक बात बताऊं, कहीं ना कहीं फैमिलीज को ये होता है कि हमारा बच्चा नशे छोड़ दे, इसका दि-, अच्छा मैम ऐसी दवाई कर दो, डॉक्टर साहब ऐसी दवाई कर दो, ਇਹਦਾ ਧਿਆਨ ਹੀ ਨਾ ਜਾਵੇ ਉਹਦੇ ਵੱਲ, ਇਹਨੂੰ ਸੋਚ ਵੀ ਨਾ ਆਵੇ ਕਦੀ ਨਸ਼ੇ ਦੀ, ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਦਵਾਈ ਕਰ ਦੋ, ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕਾਉਂਸਲਿੰਗ ਕਰ ਦੋ, ਇਹਨੂੰ ਸੋਚਾਂ ਹੀ ਨਾ ਆਉਣ ਕਦੀ ਵੀ। तो आपको ये बता दें, हमारा फोकस सिर्फ नशा छुड़वाना नहीं है, हमारा फोकस है कि नशे के साथ जितनी और करेक्टर डिफेक्ट्स आए हैं उसके अंदर, उसके बिहेवियर, उसके मूड, उसके बिलीफ सिस्टम, उस पे हमने वर्क करना होता है। और ये इजी नहीं होता, हर एक दिन का अपना इंपॉर्टेंस होता है।
क्योंकि बिलीफ सिस्टम क्या चलता है कि जो लोग गंदे हैं वो नशे की तरफ जाते हैं, बट कॉन्ट्राडिक्टली नशे की बीमारी में आके उनके बिहेवियर्स बैड होते हैं। तो हमें लगता है कि नशा आया तो प्रॉब्लम आई, बीमारी आई, अब नशा चला जाएगा तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, बट नशे जाने के बाद प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी। इंसान तब ठीक होगा जब वो अपने करेक्टर डिफेक्ट्स पे काम करेगा, सोबर तब होगा। नशा छोड़ के इंसान ज़्यादा खतरनाक हो जाता है अगर वो अपने बिहेवियर्स, करेक्टर डिफेक्ट्स पे काम ना करे। रियल उग्रवाद वो बनता। तो हमें, हमारा प्रोग्राम तो नशा छुड़ाने पे तो है ही नहीं है, हमारा तो प्रोग्राम ही सिर्फ किस पे बात कर रहा है कि आप अपने एडिक्टिव बिहेवियर्स, अपनी माल एडिक्टिव थिंकिंग, अपने पुराने ढर्रों पे काम करो, थिंकिंग एरर्स पे काम करो, ताकि नशे की तो एंट्री आपकी लाइफ से एग्जिट हो जाए। So this is the program. हम यहाँ पे नशा नहीं छुड़ा रहे, हम यहाँ पे दिमाग का इलाज कर रहे हैं। सेकेंडली, हम उसके बिहेवियर पे, उसकी डिस्टॉर्टेड थिंकिंग पे, उसके फॉल्टी बिलीफ सिस्टम पे रोज हथौड़ा मारते हैं कि ये बदलने चाहिए, ये बदल गया, उसका लेंस बदल गया तो उसको दुनिया डिफरेंट लेंस से अच्छी दिखनी शुरू हो जाएगी। अभी लेंस पे सिर्फ काला चश्मा सिर्फ नशे का ही चढ़ा हुआ है, हम तो रोज उसको उतारने की कोशिश कर रहे हैं और वो उसकी थिंकिंग, उसके बिहेवियर और उसके बिलीफ सिस्टम को रोज कुरेदते हैं।
हाँ जी सर बताइए।
ਜਿਹੜੇ ਮੈਡਮ ਕੋਲ ਲੋ- ਬੱਚੇ ਨਸ਼ੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੁੰਦੀ ਆ।
बिल्कुल, कहते हैं कि 90% लोग जो होते हैं उनको करेक्टर डिफेक्ट्स होते हैं।
90 टू 96% लोगों को के अंदर करेक्टर डिफेक्ट्स होते हैं। हम में भी है, सब में, मुझमें भी है, इनमें भी है, पर वो थे। अब हमें जब समझ आई है तो हमने उन पे वर्क कर लिया है। जितने हम बैठे हुए हैं हमें भी कहीं ना कहीं कुछ करेक्टर डिफेक्ट्स हैं। ये जरूरी नहीं है कि एडिक्शन वाले लोगों में करेक्टर डिफेक्ट्स होते हैं।
करेक्टर डिफेक्ट्स बाय डिफॉल्ट हम सब में हैं, पर वो हमें तंग नहीं करते, क्योंकि ऐसा कोई इंसान नहीं होगा जिसने उसकी लाइफ में झूठ ना बोला हो, तो झूठ करेक्टर डिफेक्ट है, ठीक है। तो हमने ऐसा कोई इंसान नहीं है जिसने अपनी जिम्मेवारी से कभी ना कभी लाइफ में कन्नी कतराई ना हो, हम सबने, वो भी एक करेक्टर डिफेक्ट है। बट नशे में वो करेक्टर डिफेक्ट्स की जो फोर्स है वो मल्टीप्लाई हो जाती है, एक के साथ पीछे चार आते हैं, जिसके कारण लाइफ अनमैनेजेबल है। हम सब में करेक्टर डिफेक्ट्स है, पर हमारी लाइफ अनमैनेजेबल नहीं है।
गुस्सा नहीं है, चार पांच चीजें हैं।
एडिक्शन में हमेशा वो कहते हैं कि बिल्ली के पीछे बुलुंगड़े, ठीक है, पूरी बारात आती है।
हम्म।
एक करेक्टर डिफेक्ट होता नहीं। आप देखिए कि अगर किसी इंसान ने नशा करना है, झूठ के साथ उसमें हेरा फेरी आएगी, वो अपने काम से बेईमानी करेगा, ठीक है, अपने बारे में सोचेगा, फिर वो कोई ना कोई मैनिपुलेशन करेगा। पांच छह करेक्टर डिफेक्ट्स आ गए। अब ये जो उसके करेक्टर डिफेक्ट्स मल्टीप्लाई हुए, उसने उसकी लाइफ को अनमैनेजेबल किया। इसलिए हमें काम उन पे करना है, क्योंकि पूरी फोर्स है, एक आधा नहीं है, अब तो पूरी आर्मी की फोर्स खड़ी है, तो हम एक करते हैं तो दूसरा खड़ा हो जाता है। सो करेक्टर डिफेक्ट्स पे रोज काम करना पड़ता है, ऐसा नहीं है कि परफेक्शनिज्म पे। द थिंग इज आपको दिखे, आपने उसके ऊपर अपना वो किया, मॉडिफिकेशन की, फिर आप बढ़े, शायद हो सकता है कल दूसरा निकल आए, बट आपकी नजर अब आपके अपने ऊपर है। मतलब आप अपने चौकीदार जब खुद बन जाते हो उसको रिकवरी कहते हैं, क्योंकि वीक एक्शन शायद हमसे होंगे। हम तो प्रोग्रेशन में बिलीव कर रहे हैं, परफेक्शन तो प्रोग्राम कहते ही नहीं है कि you are going to become hundred percent perfect. Perfect की तो बात ही नहीं कर रहे, बस लगे रहो प्रोसेसेस की, लगे रहो मुन्ना भाई, पहुंचोगे।
एक सिंपल, एक सिंपल एग्जाम्पल है गुस्सा। गुस्सा एक करेक्टर डिफेक्ट है, किसमें नहीं है बताओ? हम सारे जो बैठे हुए हैं, कोई एक बंदा बता दो जिसने अपनी लाइफ में कभी गुस्सा ना किया हो। पर वो वही गुस्सा जब हमारे मरीज में आता है तो हम तो ऐसे डर जाते हैं, हम तो स्टेप बैक ही कर लेते हैं, हम कोना कर लेते हैं, भाई और गुस्से च गया इस वेले ना छेड़ो उन्होंने, वेखी जाएगी, हरे रुक जाओ। तो वो जैसे मैम कह रहे हैं, जब एडिक्शन आती है वो करेक्टर डिफेक्ट्स डबल ट्रिपल होके निकलते हैं, फिर उन पे काम करना है। सिर्फ नशा छुड़वा दिया और गुस्से पे काम नहीं किया तो कुछ नहीं कर सकते हम, कुछ नहीं कर पाएंगे।
क्योंकि एंगर जो मैम बात कर रहे हैं, एंगर और एंगर की अगर इंटेंसिटी, उसकी लैंग्वेज, एक गुस्सा हुआ, ठीक है मैं नाराज़ हो गई इनसे, और एक गुस्से की लैंग्वेज है कि मैं अब तोड़ फोड़ पे उतर आई, मैंने इनका गला पकड़ लिया, दोनों अंतर हैं।
ठीक है, एक गुस्सा हुआ तो मैंने कहा कि चलो ठीक है, अभी इनसे नहीं बात करती हूँ, बट मैंने कोई नुकसान नहीं किया। गुस्सा हम सबको आता है, बट अपना जब मैं किसी का नुकसान ना करूँ वो फिर एक हेल्दी इमोशन में गिना जाएगा, because it is a chief emotion. ये बेसिक चीफ इमोशन में से गुस्सा एक है जो हम सब एक्सपीरियंस करते हैं।
अच्छा, एक एक मैम इनसे सवाल करेंगे सबसे, आप ये बताओ आपके घरों में हमारे लव्ड वंस ने गुस्से में कोई चीजें तोड़ी हैं? जिस जिसके घर में तोड़ी हैं वो हाथ खड़ा करेंगे प्लीज। हमारे लव्ड वंस ने घरों में चीजें तोड़ी हैं, चलो वो जो चीजें तोड़ी हैं उन चीजों को कितनी जल्दी हमने ठीक करवाया, बताएं कितनी जल्दी ठीक करवाया?
मोबाइल तोड़ा,
मोबाइल तोड़ा, शीशा तोड़ा, गाड़ी तोड़ी, कुछ भी तोड़ा, टीवी तोड़ा, कितनी जल्दी हमने रिप्लेस कराया है, कितनी जल्दी हमने ठीक कराया?
टीवी तोड़ा,
कोई एक आंसर प्लीज। कितने दिन लगे उसको ठीक कराने में? महीना, दो महीने लगे? दो महीने। और कम से कम मिनिमम टाइम ये आ, जो
मिनिमम शायद दो दिन।
जैसे उन्होंने फ़ोन तोड़ दिया तो मेरी कोशिश होती थी कि जल्दी से जल्दी कुछ लोकल कोई।
दोबारा दोबारा सुना नहीं सबने प्लीज। जी जी
हाँ जी, जैसे सपोज़ उन्होंने अपना फ़ोन तोड़ दिया तो मुझे होता था कि अ, अब ये और गुस्सा करेंगे क्योंकि उसको भी उन, उनका फिर फ्रस्ट्रेशन बढ़ जाती थी।
जी,
तो मुझे होता था घर पे कोई और फ़ोन पड़ा जल्दी उसमें सिम डाल दूँ, इनका फ़ोन चालू कर दूँ।
ठीक है। तो ये हमारा फॉल्टी बिलीफ सिस्टम है, ये हमारा शॉर्ट टर्म फोकस है कि अभी के लिए मैं जुगाड़ कर दूं कोई, राइट?
बिल्कुल।
कभी भी हमने अपने लव्ड वन को कॉन्सिक्वेंस नहीं आने दिया, राइट?
यस।
शीशा टूट गया, हमने फटाफट रिप्लेस करा दिया। डाइनिंग टेबल का टूट गया, फटाफट रिप्लेस करा दिया। हमने आ, हमने जो बात की थी पिछली बारी, ये हमने फैमिलीज के फॉल्टी जो वे ऑफ कोपिंग है उनमें बात की थी। फैमिली जान के नहीं करती। अब सर कह रहे हैं, मैम कह रहे हैं, सबसे पहले तो अवॉइडेंस होती है, एक्सपीरियंशियल अवॉइडेंस होती है। फैमिली हमेशा फेयर ड्रिवन होती है, कहीं ना कहीं फैमिली का खुद का डर होता है कि पता नहीं क्या बनेगा, पता नहीं क्या होगा, पंद्रह दिन में क्या चेंज आएगा, महीने में क्या चेंज आएगा, दो महीने में क्या चेंज आएगा। अच्छा मैं भी बता दूं, फैमिली कई बारी ना हमें ये भी बोलती है ये तो वैसा का वैसे ही है मैम, दो महीने हो गए, ये तो वही बात कर रहा है। अब वही बात, एक ही बात है घर जाने की, उसके अलावा देखें हम, उसके अलावा उसने उठना शुरू कर दिया, नहाना धोना शुरू कर दिया, उसकी हाइपर एक्टिविटी यहाँ थी वो आराम से नीचे आ गई है, उसने बैठना शुरू कर दिया, उसने सुनना शुरू कर दिया, उसने प्रोग्राम में, मीटिंग्स में, सेशंस में अटेंड होना शुरू कर दिया, जो वो सोता रहता था, करता ही नहीं था। तो ये माइक्रो चेंजेस हैं जो हमें नहीं दिखते हैं। देखो घर जाना तो उसने जब दो दिन रह जाने हैं ना तब भी कहना है, अगर उसकी तीस तारीख है ना, उसने कहना मैडम अठाई नूं भेज दो प्लीज, दो दिन च तुहाडा की जांदा है, दो दिन पहले की हो जाएगा।
ये, ये दो दिन पहले तक चलती रहेगी ये बार्गेनिंग घर जाने की। इसको हम समझे, ये खतरे की घंटी नहीं है। अगर वो आपको ये बोलता है ना घर जाना, ये खतरे की घंटी नहीं है, ये समझे ये नॉर्मल है, ये उसकी ट्रीटमेंट का ही पार्ट है।
अच्छा आप मुझे बताइए, आप अगर आप उसको ना करते हैं, हम आपको पूरा एक सपोर्ट देते हैं, रेपरकशंस तो हमें सबसे पहले सहने पड़ेंगे, ठीक है, क्योंकि वो यहाँ पे रह रहा है। बट हम कहते हैं कि नहीं, बोलिए आप हमारे सामने, वो ना करके जाइए, हम देख लेंगे, हम पेशेंट को मैनेज कर ले कर लेंगे। सो, उस तरह से सर आप मतलब हम पे विश्वास रखिए, आप करेज लेके आइए, आप ना बोलेंगे हम समेटेंगे।
मैं आप, आपको, आपको
हमें पता है वो गुस्सा, कई बार तो हमें सेशन में होता है कि आज मेरा सर फटा के फटा, मैंने ना करनी है।
इनको मैम इनको तो सिर्फ सैटरडे बोलना है या फ्राइडे बोलना है, हमें दिन में वो पचास बार बोलता है हमारा मरीज, हमें पता होता है ये स्टेटमेंट तो आनी आनी है, we are ready for it.
हम तो
ठीक है, अब हम फटाफट से नेक्स्ट में चलते हैं। एक्सपीरियंशियल अवॉइडेंस हमने कर ली थी, र्यूमिनेशन हमने कर ली थी, मैम बताएँगे।
सो, uh, हम हमेशा बात कर रहे थे फॉल्टी कोपिंग मैकेनिज्म, जो आज नई फैमिलीज हमारे साथ जुड़ी हैं। सो फॉल्टी मतलब कि कोई ना कोई गलत तरीका, कोपिंग मैकेनिज्म, क्योंकि लाइफ में जब हमारे साथ कोई स्ट्रेसफुल सिचुएशन आती है, जब उतार चढ़ाव आते हैं, तो हम उसको खुद से डील करने की कोशिश करते हैं। अब वो
और ये जानबूझ के नहीं करते, हम सबकॉन्शियस लेवल पे करते हैं।
अब यहाँ पे वो कोपिंग मैकेनिज्म की जो लाइफ में बेचैनी आ रही है, जो तनाव आ रहा है, उसको डील करने के लिए मैं कौन से तरीके इस्तेमाल कर रही हूँ, वो क्या हो गए, हेल्दी की जगह कौन से हो गए, फॉल्टी। तो जिसमें से हमने पहला फॉल्टी तरीका किया था एक्सपीरियंशियल अवॉइडेंस। एक्सपीरियंशियल अवॉइडेंस का मतलब कि किसी एक्सपीरियंस से भागना, और वो कौन से एक्सपीरियंस से भागना कि जिसमें बेचैनी होती है। बेटे को ना कहना मुझे बेचैनी देगा, तो बेटर है आज उस मुद्दे पे मैं बात ही ना करूं, मैं क्या करूं, लारा देती रहूं कि देख लेंगे, अच्छा तू अभी तो कर। तो इसका मतलब कि जब ये हमारा एक पक्का पैटर्न बन जाता है कि जो एक्सपीरियंस, जो फीलिंग्स हमें पेनफुल लगती हैं, बेचैन करती हैं, और उसके लिए हम क्या एस्केप रूट क्या ढूंढ रहे हैं, उसके बारे में बात ही ना करो। तो ये अवॉइडेंस जब पक्की बन जाती है तो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती, प्रॉब्लम और ग्रो करती जाती है।
हमारे पास ऐसे फैमिली मेंबर्स भी हैं जो कहते हैं ਸਾਡੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰਾਣਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰਾਣਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦੇਵਾਂਗੇ। ठीक है, तो उनको समझाया जाता है, बताया जाता है बात करनी है, ये आपका फेयर है कि बात नहीं करेंगे। और हम कहते हैं आप आओ मिलने आओ, अगले दिन ही आओ, नहीं नहीं ਹਲੇ ਨਾ ਮਿਲਾਓ, ਹਲੇ ਤੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਦਿਨ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕਹਿ ਦੇਣਾ, ਉਹਨੇ ਟਿਕਣਾ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਉਹੀ ਕਹਿਣਾ ਲੈ ਜਾ ਲੈ ਜਾ ਲੈ ਜਾ। तो ये,
मतलब हमारी फैमिलीज भी बहुत बार रिलक्टेंट होती है, जब हम टच एंड गो के लिए बुलाते हैं, उन्हें कहते हैं कि नहीं मैम मैं ना नहीं कर सकती, ठीक है तुसी आप ही कह दो, तुसी कह दो कि रहना है।
ये अवॉइडेंस
ये जो हम कहते हैं ना कि मैडम आप कन्वे कर दो कि तीन महीने रहना है, दैट मीन्स हम कौन सा कोपिंग मैकेनिज्म यूज कर रहे हैं, एक्सपीरियंशियल अवॉइडेंस।
हमें, हमें तो ये भी कहा जाता है आप क्यों नहीं कहते, आपने तो कहना ही है, आपके पास तो पेशेंट रहना ही है, आप कह के बताओ, आप कह दो ना हमें, हमसे क्यों गिलवाना चाहते हो। तो ये बताने की जरूरत है, हम तो ट्रीटिंग टीम है, हमने तो कहना ही कहना है।
जब पेरेंट्स की तरफ से एक स्ट्रॉन्ग मैसेज जाता है, फिर उसकी जो है वॉल्स टूटती हैं, उसके अंदर इंसाइट आती है कि मुझे रहना रहना है। हमने ऐसे भी देखा है, patient बहुत प्यार से बात कर रहा होता है कई बारी फैमिली से, तो फैमिली जब कन्फ्रंट करती है ना, तो patient एकदम से एग्रेसिव और अब्यूजिव हो जाता है, बहुत गालियां निकाल देता है। कल ही हुआ है अभी एक patient की फैमिली ने बात की थी, बट साथ ही में दो मिनट में वो इतना शांत होकर हमारे पास आता है, मैम प्लीज दोबारा बात करा दो, वो ना मुझसे गलती से कहा गया था। तो ये चीज़ हम समझे कि वो उनकी बीमारी है जो बोल रही है, हमने अवॉइड नहीं करना। यहाँ तक कि हम कह कह के थक जाते हैं फैमिलीज को कि जब आप टच एंड गो में आते हैं और जब आप कहते हैं कि एक महीना, वो गड़बड़ कर देता है, आपको सीधा तीन महीने हंड्रेड डेज बोलते हैं, तो आगे से जो एक्सपीरियंशियल अवॉइडेंस होती है फैमिली, क्योंकि डर होता है ना पास्ट एक्सपीरियंसेस से, वो कहते हैं मैम प्लीज समझो, एक महीने वास्ते ते मन्नेआ, एक महीना ते कर लेंदे हो ओनू, एक महीने च ते ओह्दी प्रोग्रेस देख लेंदे हो की है। So this is wrong, a very clear message. हमने हमने खुद एम्बिवेलेंस कर दी फिर patient के लिए, हम खुद ही उस उलझन में हैं हाँ या ना वाले। तो जब हमने एक मैसेज patient को इनिशियली कर दिया कि बेटा एक महीना देखते हैं, फिर बेटा दो महीने देखते हैं, फिर
मतलब वो कहते हैं कि साइलेंस स्किल्स, आपकी चुप्पी ज़्यादा नुकसान करेगी रादर patient को सामने कॉन्फ्रंट करना या अपनी बात स्पष्ट रखना। तो ये जो हम चुप्पी धार के चले जाते हैं ना कि एट टाइम सार लिए आगे देखेंगे, वो ज़्यादा खतरनाक है। हम आपको कह रहे हैं आप अकेले नहीं हो, हम आपके साथ हैं, आप बोलिए ना, ठीक है।
हम आपके साथ हैं,
हमें तो इस हॉस्पिटल में पता ही है कि यहाँ पे कोई ऊंची आवाज़ ना आए, यहाँ पे शोर ना मचे, तो हमें लगता ही नहीं है कि ठीक patient आया हुआ है यहाँ पे। हमारी तसल्ली तभी होती है कि ये patient ठीक कैटेगरी का एडमिट हुआ है।
और और रियल सेल्फ तब आती है जब आप मिलके जाते हैं। हमारे सामने तो they are very goody goody, emotional masking उन्होंने करी होती है, वो तो हमारे आगे मैम हाँ जी प्लीज, सबसे अच्छे आप हो मैम, और कोई अच्छा नहीं है, बाकी सब तो सुनते ही नहीं है, ये आप हो जब सबसे जो सबसे अच्छा सुनते हैं। जब ऐसी स्टेटमेंट आती है ना तो हमारे कान खड़े हो जाते हैं, हमें लगता है ये गड़बड़ है कुछ, ये इतनी बटरिंग हो रही है ना, ये अब हमसे कुछ चाहता है,
और ये इस बटर पे अब हम नहीं फिसलना है, तो हम भी पूरे वो
हमें समझ आ जाती है अब ये कोई कोई वहां से डिमांड आनी है किसी चीज की, ये जो हमें बहुत अच्छी लगने लग पड़े हैं ना हम, तो इसका मतलब है गड़बड़ है फिर।
सो यहाँ पे फैमिली से हम इसी चीज़ के ऊपर आपको एडवोकेट करेंगे कि जो चीज़ें आपको बेचैन कर रही है, स्पेशली उसके स्टे को लेके, उससे मिलने को लेके, उसके बारे में सही बातें बताने के लिए, उसे अवॉइड मत कीजिए।
तो
उस एक्सपीरियंस ऑफ जो फीलिंग है, जो पेनफुल है, उससे रन अवे मत कीजिए।
हम समझते हैं आपकी पेन, आपकी इमोशंस, आपके डर, हम सब समझते हैं, पर ये याद रखें हम आपके साथ हैं। अभी जर्नी स्टार्ट हुई है, अभी थ्री मंथ्स इन patient होना है, थ्री मंथ्स आउट patient होना है, फिर ढाई साल तक हमने कनेक्शन में रहना है थेरेपी में। अभी लंबा सफर है हमारा, बड़ी क्लियरली हम कह चुके हैं। जब हमने शुरू किया था हॉस्पिटल में, वो हमारा जीरो डे था।
टू एंड हाफ इयर्स लगने हैं ब्रेन के जो गड्ढे हैं उनको पूरा नॉर्मलाइज होने में। अच्छा, बहुत साल पहले सिर्फ मेंटल असाइलम्स होते थे, किसी को कोई साइकोलॉजिकल इलनेस हो जाती थी तो घरों में नहीं रखते थे या घरों में बांध के रखते थे जब साइकाट्रिक पेशेंट्स होते थे। वी आर लकी कि अब तो हम अपने साइकाट्रिक पेशेंट को साथ रख सकते हैं, अपने घरों में रख सकते हैं। तो ये याद रखें, addiction is a psychological disorder, this is a mood disorder. सबसे मुश्किल है ये, सबसे मुश्किल जिसके साथ हम ट्रीटमेंट में हैं, आप और हम सब। ये इतना आसान नहीं है। डिप्रेशन ठीक करनी बहुत आसान है, एक महीना दो महीने दवाइयाँ जाएंगी, काउंसलिंग जाएगी, ठीक हो जाएगा, ठीक है। एडिक्शन ट्रीट करना सबसे मुश्किल है। क्यों? क्योंकि इंसाइट ही नहीं होती, डिनाइल इतनी होती है, बंदे को लगता ही नहीं है मैं बीमार हूँ। ये डाटा इंटरवेंशन बार बार इसीलिए कराया जाता है कि उसको उसकी इंसिडेंट एक्सीडेंट्स दिखाए जाएं, उसके अंदर इंसाइट डाली जाए कि तुम बीमार क्यों हो भाई। तो ये याद रखना है हमेशा, जब आपका लव्ड वन घर गया है तो आपके साथ एक patient है जो घर गया है, जिसके मूड ऐसे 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 होने हैं, कभी अप कभी डाउन, कभी कुछ कभी कुछ होना है। कहाँ से कभी शक की भावना आ जानी है, कहाँ से कभी मिसट्रस्ट आ जाना है, कहाँ से कभी गुस्सा आ जाना है, कभी कभी पॉपअप कर सकते हैं, कई बारी दवाइयाँ चलते हुए भी कर सकते हैं। ये नहीं है कि दवाइयाँ चल रही हैं तो जादू ही हो जाना है। ये आप बीइंग फैमिली मेंबर सबसे पहले समझेंगे कि अगर आज गुस्सा आ रहा है, आज मेरा मरीज चुप है, आज ये ज़रूरत से ज़्यादा बातें कर रहा है या ये बाहर जाने की कर रहा है, वो क्यों कर रहा है। अब, अब हम हमेशा कहते हैं कि बेबसी एक वर्ड है जो फैमिली कहती है, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा, मैं बेबस हो गई, मैं क्या करती, फिर मैंने चाबी दे दी कि जा चक्कर लगाया। सबसे, सबसे बड़ा वर्ड जो होता है ना patient की तरफ से, वो आता है बोर्डम। मैं बोर हो गया हूँ, मेरा दिल नहीं लग रहा, कितनी देर घर बैठूं, मैंने बाहर जाना ही जाना है। तो वो बोर्डम, हम भी फैमिली कहते हैं अच्छा ठीक है वहां तक चक्कर लगाए हो, हमें ये नहीं पता वहां तक चक्कर लगाने में एक स्लिप हो गया, जाके टबैको ले लिया या सिगरेट ले ली या कुछ और अपना अरेंज कर लिया। Assertiveness is very much important कि ना बोलनी है।
एंड अंडरस्टैंड दैट कि जो मैम बता रहे हैं कि जब भी कोई patient आपके घर में होता, being it diabetic, being it अगर उसके हार्ट के इश्यूज हैं, आपको उनकी लिमिटेशंस पता होती है ना, एंड कुछ लिमिटेशंस उनकी लाइफ टाइम है। तो सिमिलरली ये जो एक एजम्पशन हम लगा के जाते हैं कि यहाँ से ट्रीटमेंट के बाद हमारा patient बिल्कुल नॉर्मल होगा, तो अंडरस्टैंड that कि उसकी भी बीमारी क्रॉनिक है, कुछ लिमिटेशंस उसके साथ लाइफ टाइम चलेंगी।
प्रोग्राम, ट्रीटमेंट सारा उस चीज़ों को मिनिमाइज करने में, उसकी फंक्शनैलिटी को बढ़ाने में केटर कर रहा है। सो, ये मत कभी आप कंपेयर में आ जाना कि हंड्रेड परसेंट की वो मतलब नॉर्मल एसी में जैसे बाकी बच्चे हैं तो वो बिल्कुल नॉर्मल वैसे ही आए जाए उठे, दोस्तों के साथ नाइट आउट पे जाए, उसके लाइफस्टाइल बिल्कुल पहले जैसा हो। तो अंडरस्टैंड that कि उसकी लाइफस्टाइल अब डिफरेंट होने वाली है बिकॉज उसके अंदर ये बीमारी है।
आप जिस दिन ये समझ लेंगे ना कि मेरा बच्चा स्पेशल है, डिफरेंट है, मेरा लव्ड वन जो इस एडिक्शन की बीमारी से जूझ रहा है वो एक स्पेशल बंदा और डिफरेंट है, फिर आपको फ्रस्ट्रेशन नहीं आएगी, एंगर नहीं आएगा, इरिटेशन नहीं आएगी।
दैट ग्रेसफुल एक्सेप्टेंस आपको आगे लेके जाएगी।
हर बात यस,
बट अगर आपके अंदर हेटफुल एक्सेप्टेंस का मतलब क्या है कि आप मान रहे हो प्रॉब्लम है, बट आपका कंपैरिजन बाकी बच्चों के साथ चल रहा है कि वाई नॉट ही, ठीक है। तो अंडरस्टैंड करना कि मेरा हस्बैंड, मेरा बेटा, अगर जिसको मैं कह रही हूँ वो उसकी कुछ लिमिटेशंस रहेंगी, वो बीमार है, क्रॉनिक एडिक्शन क्रॉनिक बीमारी है, साइकाट्रिक इलनेस लंबे समय में चलते हैं।
एक
तो आपकी एक्सपेक्टेशंस ये ना हो यहाँ हो जाए और पेशेंट की कैपेसिटी इतनी हो जाए, ये जब डिफरेंस होगा तो वो कोलैप्स करेगा। सो, आपका एक रियलिस्टिक ग्राउंड पे आना बहुत इंपॉर्टेंट है कि बच्चे को बीमारी लगी है और वो कब तक चलेगी। मलेरिया डेंगू नहीं है कि उसका एपिसोड आया और चला गया, it is a chronic illness जो लाइफ टाइम अब उसके साथ रहेगी, लॉन्ग लास्टिंग है। तो प्रोग्राम क्या है, उसकी मैनेजमेंट सिखा रहा, मैनेजमेंट अच्छी करते रहे तो लंबा हो गए आपकी लाइफ बिल्कुल साफ सुथरी सुकून भरी। और लोग, हमने ये देखा है कि जो पेशेंट्स एडिक्शन में रिकवरी प्रोग्राम करते हैं उनकी लाइफ की क्वालिटी पहले से भी बहुत उम्दा हो जाती है।
ज्यादा बेटर थी। ये एक बार ही मैंने पूछा था आपसे कि एक बाईपास सर्जरी वाला पेशेंट है, ठीक है, उसकी ओपन हार्ट सर्जरी हुई है, क्या हम आफ्टर सर्जरी एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अब ये पहले जैसा हो जाएगा, पहले जैसे भागेगा, दौड़ेगा, सामान उठाएगा, हैवी चीजें होएगा? और लेकिन हम एडिक्शन में ये कहते हैं ये पहले से भी अच्छा हो सकता है, अगर हम कनेक्शन में रहेंगे, पूरे ट्रीटमेंट में रहेंगे तो वो पहले से भी अच्छा हो सकता है। एक बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज सबके लिए, जो यहाँ बैठे हैं उनके लिए भी, जो ऑनलाइन है उनके लिए भी। देखिए, अ, एक ना बड़ी दिक्कत आती है हमें बीइंग अ ट्रीटिंग टीम कि जी ये हमारा पेशेंट बोंगा हो गया है, ढीला हो गया है, चुप हो गया है, बात ही नहीं कर रहा, बहुत धीरे धीरे चल रहा है ये, इसके अंदर फुर्ती नहीं है। तो आपको बता दें, हमने अपने पेशेंट को फुर्ती में जो देखा है ना, वो under the influence of drugs देखा है या अल्कोहल देखा है या उसकी कोमॉर्बिड इलनेस में देखा है। मोस्टली हाइपर एक्टिविटी या मेनिया या एक्साइटमेंट होती है जिसमें हमने patient को भाग भाग के सब कुछ करते हुए देखा है। जो मैम ने अभी वर्ड यूज़ किया था कैपेसिटी, तो आपको ये समझना है कि हमारा बच्चा थोड़ा स्पेशल है, अभी वो अंडर ट्रीटमेंट है, अभी उसकी कैपेसिटी इतनी है, इतनी नहीं है कि वो दस किलोमीटर पैदल चल के चला जाएगा। अभी उसकी कैपेसिटी धीरे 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 बिल्डअप होएगी। अगर आपको लगता है कि आपका patient स्लो है और उसकी कहानी भी वही चल रही है और उसने आपको कहानी दे दी दवाइयों ने मुझे स्लो कर दिया, तो हम भी वही करेंगे, फिर फिर हम उसको सेकंड कर देंगे। तो हमें ये समझना है कि मेडिसिन का कितना बड़ा रोल है। मेडिसिन हमारे न्यूरोकेमिकल चेंजेस को ठीक करती है। हमारे अंदर केमिकल इम्बैलेंस हुआ जिसकी वजह से या हम हाई में गए या हम लो में गए या हमें पैरानोया आया या हमें सस्पिशियसनेस आई या हमें एंजाइटी आई या हमें लो मूड आया। तो मेडिसिन ने साथ साथ में उसके उस मूड को भी मैनेज किया, क्योंकि addiction is a mood disorder. जब हमने मूड मैनेज किया तो उसके लिए कुछ देर के लिए दवाइयाँ चाहिए ही चाहिए। जल्दी से सेटल हो जाएंगे और उधर नहीं देखेंगे, हम आगे चलेंगे। अच्छा, एक सबसे इंपॉर्टेंट जो हमारा को, फॉल्टी कोपिंग मैकेनिज्म है वो है ने, नेगेटिव अप्रेजल। हम कई बार कुछ ऐसी स्टेटमेंट्स अपने लव्ड वन को दे देते हैं जो वो सालों साल याद रखता है, सालों साल। इन्होंने वो नहीं याद रखा होता कि जो आपने इनेबल किया उनको, इन्होंने कभी वो नहीं याद रखा होता जो आपने इनको पैसे दिए हैं या इनको हेल्प की है इनको कंटिन्यू करने के लिए, पर वो याद रह-, रहता है जो ताना दिया हमने। फॉर एग्जाम्पल, कुछ ऐसी स्टेटमेंट्स होती हैं, एने नहीं सुधरना, ए नहीं ठीक हो सकता, ये ऐसी जोगा ही है, एने बाद चो सड़कां ते ही रुलना है, एने पुलिस कोल ही जाना है, इन्हें इन्हें जेल ही जाना है अल्टीमेटली। तो ये इतनी नेगेटिव अप्रेजल है, प्लीज आप इधर फोकस करें, अभी मिलेंगे हम अपने लव्ड वंस को बाद में। तो ये जो नेगेटिव अप्रेजल है, हम इस चीज का ध्यान रखें। कोई भी फैमिली जब ऐसी कोई स्टेटमेंट देता है तो वो जो हमारे लफ्ज है ना, वो तीर की तरह गए हैं हमारे बच्चों के पास और उन्होंने उसको पकड़ लिया है, अब छोड़ ही नहीं रहे हैं। जो हम रिजेंटमेंट्स की बात करते हैं, उन रिजेंटमेंट्स में ये बहुत ज्यादा होता है कि भाई केड़ी माँ कहंदी है तुम मर जा। बहुत बारी ना हमारे ये स्टेटमेंट्स आती हैं जो बच्चे कहते हैं, क्या वो कहती हैं पत्थर जमे, कुछ ऐसा कुछ, क्या होता है मैम, कुछ ऐसी स्टेटमेंट्स होती है तो जमदा ही ना, मेरे घर कुड़ी हो जांदी इस तो चंगा, तो ठीक नहीं हो सकता कभी।
तो जमदा ही
तो ये, ये ऐसी स्टेटमेंट्स हम जब बोलते हैं, ठीक है हमारी फ्रस्ट्रेशन होती है कई बारी, but we need to see कि जब हम ये नेगेटिव अप्रेजल बोलते हैं या अगर वो ठीक होके घर गया है और उसमें कोई उसका बिहेवियर आ गया है, कुछ भी X Y Z aggressive behaviour आ गया है, उसमें अगर हमने ये बोल दिया कि तू कभी ज़िंदगी से नहीं ठीक हो सकता, तो हमने तो उसकी थोड़ी बहुत ही जो सेल्फ एस्टीम ऊपर हुई है उसको भी डाउन कर दिया फिर।
सो नेगेटिव अप्रेजल मतलब अप्रेजल वर्ड बना है प्रेस से। प्रेस का मतलब कि आप किसी की तारीफ कर रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं। बट यहाँ पे वाइस वर्सा क्या हो गया, आपने अप्रेस क्या किया, सिर्फ नेगेटिव। आपने उसकी किस चीज़ के ऊपर बात की, जो उसके अंदर कमियाँ हैं, जो उसके अंदर खामियाँ हैं। सो, आपने उसके बारे में जो उसकी स्ट्रेंथ्स हैं उसको अप्रिशिएट नहीं किया, बट आपने सब चीज़ें क्या किया, क्रिटिसाइज किया।
प्लीज सेटल डाउन होएँगे please.
And over the period of time, क्योंकि हम बीमारी के साथ डील कर करके खुद हम थक जाते हैं, फ्रस्ट्रेटेड हो जाते हैं, तो हमारे अंदर अंदर से रिमार्क्स कैसे आते हैं, हमें सिर्फ पेशेंट की क्रिटिकलिटी, उसकी खामियां, उसके फॉल्ट्स, उसकी शॉर्टकमिंग्स ही दिखती हैं। जो उसकी अच्छाइयाँ थी वो तो सब हम मिट्टी डाल देते हैं। एंड ह्यूमन नेचर भी है कि दस चीज़ें अच्छी करो, इंसान को याद कौन सी रहती कि जो एक आपने नहीं की होती। सो नेगेटिव अप्रेजल में क्या होता है, क्योंकि हमारा एटीट्यूड हॉस्टाइल बन गया होता है, क्योंकि आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन, एंगर, तो अब हॉस्टिलिटी में हमारे रिमार्क्स कैसे आते हैं, जो हमने पूरी लिस्ट आपको बताई, तो पैदा ही ना होता, मारी जांदा, इस तो चंगा ते कुड़ी हो जांदी, मतलब केड़े वो दिन सी जदों तू जम्या, ठीक है। सो ये आप देखिए कि ये उस
It is there, it is there. हमने कहीं ना कहीं पिछले पाँच दस सालों में ऐसी कोई ना कोई बात बोली होती है, वो वो हमारा शायद अपना कोपिंग मैकेनिज्म है फॉल्टी वाला जो हमें पता ही नहीं है, पर बिना सोचे समझे कि वो बात अगले के दिमाग में फिक्स होगी। मैं दोबारा बोलूँगी, प्लीज काइंड अटेंशन, मैं दोबारा बोलूँगी, जब आपने उसको पैसे दिए थे वो उसको याद नहीं थे, जब आपने उसकी किसी बात को सेकंड किया था वो हमारे मरीज को याद नहीं रहता, लेकिन जो आपने नेगेटिव रिमार्क्स किसी भी स्टेज किसी भी एज में हमारे बच्चे को दिया है वो उनको याद रहता है, वो एक रिजेंटमेंट बन जाता है। So we should be very careful how we are saying.
So normally यहाँ पे भी होता है कि अगर वो आपसे बात कर रहे हैं मीटिंग के बाद एंड आपने उनको अप्रिशिएट नहीं किया for the little little things कि वो नहा के बैठा है, वो आज ग्रूम होके बैठा है, वो आपके साथ बिना डरे, ठीक है, आपसे बात कर रहा है, बट आप जाते टाइम वो कुछ कह देता है, आपने वो चार चीज़ें उसकी डिस्काउंट कर दी और एक चीज़ तो सुधरना ही नहीं है, देखा दो महीने बाद भी तेरा यही हाल है। दैट इज नेगेटिव अप्रेजल, कि हमने अप्रिसिएशन का तो वैल्यू बिल्कुल डिक्रीज कर दिया और नेगेटिव क्रिटिकल रिमार्क्स का खाता पूरा प्लस प्लस कर दिया। उनमें तो ऑलरेडी लो सेल्फ एस्टीम है। एडिक्शन का सबसे बड़ा लॉस क्या है? लो सेल्फ एस्टीम, जहाँ पे एक इंसान को पता होता है you are not good enough, he knows that, कि जब वो रोज़ बेबसी में आता है उसे मालूम है। सो, आप देखें कि नेगेटिव अप्रेजल में जब आपका सिर्फ ब्लेम्स की तरफ ध्यान जा रहा है, और अगर आप यहाँ पे भी ढूंढ सकते हैं, अगर यहाँ पे patient आपको सिर्फ गलतियां ही गिना रहा है रादर देन कि वो प्रोग्राम की कुछ तो एक बात उसको अच्छी लगी होगी और उसको नहीं वो गिना रहा, पर यहाँ पे सिर्फ नेगेटिव अप्रेजल, ये ठीक नहीं, वो ठीक नहीं, खाना ठीक नहीं, मैडम ठीक नहीं, प्रोग्राम ठीक नहीं, बाहर नहीं जाने देते, तो आपको ये आइडेंटिफाई हो जाना चाहिए कि ये कौन सा फॉल्टी पैटर्न चल रहा है नेगेटिव अप्रेजल का। चाहे आप किसी को गुड फीलिंग दो, चाहे आप किसी को बैड फीलिंग दो, दोनों साथ में रहती हैं, but bad feelings they remain for a longer time, क्योंकि वो प्रिक दिल को चीर के जाती हैं कि उसके वो शब्द इतने कैसे थे कि वो तलवार से ज़्यादा तीखे थे। हम कहते हैं ना कि ज़बान उसकी कितनी तीखी कैंची की तरह चलती है। इसका मतलब क्या है कि आपके जो शब्द आते हैं वो इतने क्रिटिकल होते हैं कि दूसरों को फाड़ देते हैं, हर्ट कर देते हैं।
और इसमें नेगेटिव अप्रेजल में हमारी लेबलिंग, प्रोवोकिंग दोनों चलती रहती है। ये प्रोवोकेशन ही होती है ना, हम अगर हमने ऐसी कोई स्टेटमेंट दे दी तो हमने प्रोवोक ही कर दिया, तू नखिद है, तू निकम्मा है, तू जिंदगी च कुछ नहीं कर सकता, तू इन्ने साल इन्ना पैसा बर्बाद कर दिया। तो patient तो ऑलरेडी जब ट्रीटमेंट में आ रहे हैं सबसे लो मोटिवेशन होती है उनकी। सेकंड होती है उनमें इनडिसाइसिवनेस होती है, उनमें डिसीजन लेकिन लेने की पावर नहीं होती कि मैंने कितने देर रहना है, कितनी देर नहीं रहना, मैं एक महीना रहूँ, मैं दो महीने रहूँ, मैं कितने में रहूँ। और तीसरा उनमें कॉन्फिडेंस नहीं होता, उनको खुद को डाउट होता है अपनी फंक्शनैलिटी पे, उनको लगता है पता नहीं मैं जाके वो सारी चीज़ें वैसे अचीव कर पाऊँगा कि नहीं कर पाऊँगा। तो हमने बीइंग पेरेंट्स इन चीज़ों को समझना है,
और हमारा मॉड्यूल जो थ्री है वो फंक्शनैलिटी पे बात करता है। एक होता है जनरल ट्रीटमेंट, एक होता है स्पेसिफिक ट्रीटमेंट। हम इसी तरह हम आपसे पूछते रहते हैं कि patient की फंक्शनैलिटी क्या थी, घर पे वो काम क्या कर रहा था, मैरिड बेसिस पे कि आप सब कुछ उसको परोस के दे रहे थे। तो अगर आप सब कुछ परोस के दे रहे थे that means functionality उसकी बिल्कुल कम है। तो अब जनरल ट्रीटमेंट से हम क्या आते हैं स्पेसिफिक ट्रीटमेंट की तरफ, और आपको अपनी भी फंक्शनैलिटी देखना है क्योंकि बीमारी के साथ कोई over a period of time दस पंद्रह साल रहा है तो उसकी भी तो फंक्शनैलिटी कम हुई है, तो उसको भी उस वे में एक थेरेपी प्लान चाहिए कि वो अपने आप को भी रिस्टोर करे वापस।
हमने अपनी भी फंक्शनैलिटी देखनी है फैमिली की। यहाँ पे ना मैं विल की बात करूँगी, विल जो फैमिली की विल होती है ना वो यहाँ होती है, जब फैमिली patient को लेके आती है इतनी ऊपर कि हम ठीक करना चाहते हैं, हम चाहते हैं बिल्कुल ठीक हो जाए, और धीरे धीरे हम उसमें स्किल्स डालते हैं जो हम काउंसलिंग कर रहे होते हैं। Patient की विल नीचे होती है, patient की विल को हमने धीरे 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 ऊपर लेके आना होता है और उसको स्किल्स देने होते हैं। फैमिली की विल जो इतनी हाई होती है ना, वो over a period of time family को कहीं ना कहीं ये लगने लग पड़ता है कि अब मैंने सारे स्किल सीख लिए हैं, अब मुझे सब कुछ आ गया है, तो उनकी will down चले जाती, उनकी प्रायोरिटीज चेंज हो जाती है। I am I am very specifically telling you, हमारी priorities after One two three four months change हो जाती हैं, स्पेसिफिकली आफ्टर हंड्रेड डेज चेंज हो जाती हैं। फिर हमें लगता है कि बाकी चीज़ें प्रायोरिटाइज करें, अब ट्रीटमेंट तो हो गया, अब शादी पे जाना ज़रूरी है, अब इसका ये वीज़ा लगवाना ज़रूरी है, चलो अब इसकी शादी करा दें, ये ज़रूरी है। तो हम ये समझें कि बीमारी है, ठीक होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, आपको पेशेंस रखनी पड़ेगी, हम आपके साथ।
अच्छा, अनदर वन इज लाइक वो हमने response persistence.
response persistent,
So response persistence का मतलब एक ही काम आप बार बार करते जा रहे हैं और एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि रिजल्ट डिफरेंट आए। एक शुगर वाला पेशेंट हर बार मिठाई कहता है बट एक्सपेक्ट कर रहा है कि इस बार शुगर नहीं बढ़ेगी। तो उसी तरह हमारे पेशेंट्स क्या कर रहे होते हैं कि इस बार हम नशा करेंगे, इस बार पचा लेंगे, इस बार वो हाई आ जाएगी। और अगर हम अपनी बात करें फैमिलीज़ की, तो उनके पास जो अपने हथियार होते हैं गुस्सा करने के, डांटने के, इनेबल करने के, प्रवोक करने के, वो उसी रिस्पॉन्स को बार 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 परसिस्ट करती रहती है, पर रिजल्ट कुछ नहीं आता।
उनको लगता है शायद ऐसे करेंगे तो मान जाएँगे, शायद प्यार करेंगे तो मान जाएँगे, शायद बात सुनेंगे तो मान जाएँगे, चलो इस बार इसकी बात सुन लेते हैं। डॉक्टर साहब हमेशा कहते हैं हम सारे already almost ten years late, almost ten years late, दस साल हमने अपने तरीके से करने की कोशिश की है, इसको रिस्पॉन्स परसिस्टेंस कहते हैं। हमें पता है अंदर से हमने अपने तरीके से इलाज किया, हमने अपने तरीके से उसकी मदद की, वो फेल ही हुआ है, वो सक्सेसफुल नहीं हुआ, फिर भी हम वही करी जा रहे हैं, वही करी जा रहे हैं। तो इसका मतलब है हम एक फॉल्टी बिलीफ में रह रहे हैं कि इसी तरीके से ठीक होना है इसने।
मतलब हमने अपनी कॉमन सेंस के तरीके लगा के मामा, चाचा, ताया, माली जी, घर के ड्राइवर, किसी ने सलाह दी है, हमने सब फॉलो किए, ठीक है, कि वो ठीक हो जाए, बट बार बार उन एक्शंस के साथ क्या आपको रिजल्ट्स मिले? ग्यारहवीं बार भी हमें लगता है कि दस बार जो फेल हुए, अब ग्यारहवीं बार फिर कॉमन सेंस की समझ से हम इसको ठीक कर लेंगे। तो where as the program says कि जब तक साइंस नहीं आएगी, जब तक बीमारी है तो इलाज साइंस को आप लेके नहीं आओगे, तो उन एक्शन से, वो पुरानी सड़क से आपको नई मंजिल कैसे मिल जाएगी? तो पुराने जो आपके, आपने जो किए हुए हैं उनकी बातें मान के, इनेबलिंग करके, हर बार फ़ोन ला दो, मुझे बाहर भेज दो, एक ये नई गाड़ी ले दो, ये सब हमने किया, ये रिस्पॉन्स हमने बार बार परसिस्ट किए, क्या वो ठीक हुए? गुस्सा, गालियाँ, धमकियाँ, क्या उससे ठीक हुए? हमने ये जो अपने पैटर्न्स हैं हमेशा कितने सालों से परसिस्ट किए हैं, पर कहीं हम लैंड अप नहीं हुए। इसको कहते हैं रिस्पॉन्स परसिस्टेंट, कि अगर आज भी आप अपनी समझ से, अपने तरीकों से उसको ठीक करना चाहोगे तो ये इंसानिटी है कि आप कदम वही कर रहे हो पर आप एक्सपेक्ट कर रहे हो कि रिजल्ट आपको डिफरेंट मिल जाए, तो नहीं होने वाला। अगर बीमारी है तो बीमारी को इलाज के हिसाब से ही ट्रीट किया जाएगा।
सो, अब आप लोगों के क्वेश्चंस कि आप लोग आइडेंटिफाई कर पाए ये सेवन जो हमने फॉल्टी कोपिंग मैकेनिज्म्स किए, तो आप लोगों को क्या लगता है कि सबसे ज़्यादा हो सकता है कि शायद दो तीन सबसे ज़्यादा हो, और कई बार लगता है कि सातों के सातों हमने किए हुए हैं, क्या आप इससे आइडेंटिफाई कर पाए हैं? जब आप कुछ चाहते हैं कि हम दोबारा से किसी पैटर्न को एक्सप्लेन करें, वी कैन डू दैट। अब आपके ऊपर, ओवर टू यू, आप बताएंगे आपके पैटर्न्स,
आपके कोई सवाल या आपने किसी चीज़ के साथ रिलेट किया, या फिर मैं सिंपली ये बोलूँ कैरी होम मैसेज कोई आपने लिया आज के सेशन में। ये ये जो फॉल्टी हमारे कोपिंग मैकेनिज्म्स हैं, ये हमारी एडिक्शन ही है, ये हमारी माइक्रो एडिक्शंस ही हैं जो अलग अलग से और जो सब में होती हैं मोस्टली। तो anything you want to ask, या आपने कुछ रिलेट किया किसी के साथ, आपने कुछ पूछना है जो नहीं समझ आया, या आप चाहते हैं कि हम रिपीट करें?
क्योंकि ये वाले आपके कोपिंग मैकेनिज्म, ये आपकी micro addictions part and parcel बनेंगी मैक्रो एडिक्शन के लिए, ये उनको बढ़ाएंगी। मैक्रो एडिक्शन मतलब कि जो दिखती हैं, माइक्रो मतलब इनविजिबल, बट वो ट्वेंटी परसेंट जो माइक्रो एडिक्शन है वो नुकसान एट्टी परसेंट रखने की दम रखती है।
अगर आप अपने इन पे काम कर लेंगे तो फिर हम जो बड़ी बीमारी है उसको इजीली सॉल्व कर पाएंगे।